पिछले महीनों में ताजनगरी के अलग अलग थाना क्षेत्रों में युवतियों की हत्या करके लाशें फेंकी जा चुकी है। किसी की हत्या करके शवों को जलाया गया तो किसी को हाथ पैर बांध फेंका गया। पुलिस हत्या का कारण तो दूर मरने वालों की पहचान तक नहीं कर सकी है। इससे उन हत्यारों का राज सामने नहीं आ सका है।
हालाँकि पुलिस ने पड़ोसी जनपदों के साथ ही सीमावर्ती जनपदों में भी खुलासे के लिए प्रयास किए, परंतु नाकामी ही हाथ लगी। अब आपको दिखाते हैं वारदातों का ग्राफ। वारदात एक, शव को किया था जलाने का प्रयास। 6 फरवरी को थाना खंदौली क्षेत्र में यमुना एक्सप्रेसवे पर पुलिस चौकी से महज 200 मीटर की दूरी पर टोल प्लाजा के समीप, जी हाँ, टोल प्लाजा के समीप एक युवती का शव पड़ा मिला था। उसकी हत्या के बाद शव को जलाने का प्रयास भी किया गया था। युवती की उम्र तकरीबन 25 साल थी। उसके सिर पर चोट के निशान भी थे। आइए अब आपको रूबरू कराते हैं वारदात दो पर। स्केच बनाने पर नहीं हुई पहचान। 27 मई को सिकंदरा में अंसल कोर्टयार्ड के पास जंगल में एक युवती की लाश मिली थी। हत्या सिर में प्रहार करके की गई थी। शव को जलाने का प्रयास किया गया था। डीएनए का सैंपल भी लिया गया। चेहरे का स्केच भी बनाया गया था ताकि पहचान कराई जा सके, लेकिन पहचान नहीं हो सकी। एक नजर डालते हैं वारदात तीन पर। 30 मई को एतमादपुर थाना क्षेत्र में एक युवती का शव पड़ा मिला था। शव को चादर में लपेटकर फेंका गया था। उसके हाथ पैर भी बांधे गए थे। मृतका जीन्स और टी शर्ट पहनी हुई थी, तो वहीं मृतका के दाहिने हाथ में स्टील का कड़ा पहना हुआ था। पुलिस ने आसपास के जनपदों में भी पहचान कराने का प्रयास किया, लेकिन पहचान नहीं हो सकी।